नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अड्डा 247 में। दोस्तों रिसेंटली एससीओ समिट जो है काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। यहाँ पर हमें कई तरह की अपडेट्स जो हैं वो देखने को मिल रही है जब से ये समिट गोवा में ऑर्गेनाइज हो रही है तब से, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट डिप्लोमेट जो है वो भारत आए हुए हैं। इवन पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो भी आए हुए हैं। तो रशिया, चाइना, पाकिस्तान ऐसे देश मौजूद है इस पूरी समिट में। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हमें ये जाननी होगी कि इस पूरी समिट में भारत के जो विदेश मंत्री है एस Jaishankar, इन्होंने टेररिज्म को हॉटस्पॉट बनाया है और एक तरीके से रशिया और चाइना के सामने इनडायरेक्टली बिना नाम लिए पाकिस्तान को खरी खोटी सुनाई है, क्योंकि हमें इस तरह के कई न्यूज़ देखने को मिल रही है। और उसी के साथ साथ इस पूरी समिट के अंदर नो Handshake ओनली नमस्ते का जो टैगलाइन है हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है। स्पेसिफिकली पाकिस्तान के विदेश मंत्री के साथ जो ओनली नमस्ते वाला जो इंसिडेंट हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा इसके जो वीडियोज़ हैं, इमेजेस हैं, सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। आपने देखे भी होंगे, I think आप इस इमेज में भी देख सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ नमस्ते से बात की गई है स्पेसिफिकली पाकिस्तान और चाइना से। लेकिन जहाँ तक हम न्यूज़ आउटलेट्स में पढ़ पा रहे हैं कि no handshake, Jaishankar greets Bhutto Zardari Qin other SCO counterpart with Namaste. तो बेसिकली इसमें ऐसा हमें पता चला है कि इस पूरी एससीओ समिट में जनरली जो Handshake होता है उसकी जगह नमस्ते को प्रेफरेंस दिया गया है भारत के विदेश मंत्री एस Jaishankar से। लेकिन उसमें भी ऐसा पता चला है कि जो चाइना और पाकिस्तान है उन दोनों देशों की अगर हम बात करें तो उन दोनों देशों के साथ भारत का जो उत्साह है वो कम देखने को मिला है बजाय और कंट्रीज़ के, स्पेसिफिकली रशिया के। तो पाकिस्तान वैसे भी इस एससीओ समिट में दरकिनार हो चुका है क्योंकि बायलैटरल टॉक बहुत कम पॉसिबल है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में हो पाएगी। आइए जानते हैं इस वीडियो में एग्जैक्टली क्या चल रहा है एससीओ समिट में और पाकिस्तान का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे बड़ी बात तो ये भी है दोस्तों कि इस इमेज को पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा अपवोट मिल रहे हैं। मतलब इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये जो इमेज आप देख रहे हैं इस थंबनेल में, इसकी वजह से पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है वो भी गर्मा गई है। रीज़न इस वीडियो में आपको मैं ज़रूर बताऊंगा। देखिए, सबसे पहले विदेश मंत्री एस Jaishankar ने शुक्रवार को गोवा में जो शंघाई सहयोग संगठन है, शंघाई कोऑपरेशन जो ऑर्गेनाइजेशन है, इसके शिखर सम्मेलन में पाकिस्तान के विदेश मंत्री bilawal bhutto zardari से हाथ मिलाने के बजाय नमस्ते कहकर उनका अभिवादन किया। तो भारत ने जो अपना कर्तव्य है वो पूरा किया है। इसी के साथ साथ अभी हाल ही में हमें एक इंसिडेंट और देखने को मिला था सात दिन पहले, जब भारत के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने अवॉइड किया था Handshake को, स्पेसिफिकली चाइनीज़ काउंटर पार्ट से ड्यूरिंग एससीओ समिट। तो ये जो इमेज है ये भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई थी सोशल मीडिया पर और इसको ऐसे समझा गया था कि भारत ने एक मैसेज दिया है चाइना को। और इसी तरह को आप यहाँ भी समझ सकते हैं, लेकिन यहाँ इंडिया अपने पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा स्पेसिफिक है इस बार। इसमें हमें ये पता चला है कि भारत ने रशिया का गर्मजोशी के साथ में स्वागत किया है, जबकि पाकिस्तान और चाइना की अगर हम बात करते हैं तो इतना उत्साह जो है वो एससीओ समिट में हमें देखने को नहीं मिला, क्योंकि दोनों देशों के ऑब्जेक्टिव्स पता नहीं है किस तरह के हैं। पाकिस्तान के तो खैर हम जानते ही हैं कि उम्मीदें बहुत ज़्यादा लेकर पाकिस्तान आया है, स्पेसिफिकली जो विदेश मंत्री है, क्योंकि लगभग 2011 के बाद में पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई पाकिस्तान डिप्लोमेट इंडिया में मौजूद है। तो इसमें देखिए कई तरह की चीज़ें हैं। अगर हम bilawal bhutto zardari की बात करते हैं तो एससीओ के जो विदेश मंत्री की जो परिषद है, काउंसिल है, उसमें भाग लेने के लिए वो भी गोवा में मौजूद हैं और लगभग 12 वर्षों में भारत का दौरा करने वाले पहले पाकिस्तानी विदेश मंत्री हैं, यह हमें मानना होगा। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ रूस और चीन के जो विदेश मंत्रियों की मौजूदगी है उसमें भी बिलावल भुट्टो के सामने भारत के जो विदेश मंत्री हैं इन्होंने डायरेक्टली इस बात को मेंशन किया है कि आतंकवाद जो है वो दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं terrorism is a big threat to the world और इसे किसी भी तरह से जायज़ नहीं ठहराया जा सकता। Jaishankar ने यह भी कहा है कि आतंकवाद से हर रूप में लड़ना होगा और इसे हर कीमत पर रोकना भी होगा। और उन्होंने ये भी कहा है कि हमें सीमा पार आतंकवाद को रोकने की भी ज़रूरत है। मेरा मानना है कि आतंकवाद से लड़ना हमारे संगठन मतलब एससीओ के वास्तविक लक्ष्यों में से एक है। ये एक आप इस तरह से समझ सकते हैं कि ये रियल गोल्स इन्होंने बताया है भारत के जो विदेश मंत्री है एस Jaishankar, इन्होंने कि टेररिज्म से लड़ना सीमा पार, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट दो शब्द हैं कि जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है इसको रोकना बहुत ज़रूरी है। अब आप समझ पा रहे हैं पाकिस्तान के सामने बिना नाम लिए बहुत चीज़ें जो है मेंशन करी है भारत के विदेश मंत्री ने। और दोस्तों वैसे भी भारत और पाकिस्तान के बीच में आतंकवाद समेत कई मुद्दों पर जो बातचीत है वो बंद है बहुत दिनों से। ऐसे में बिलावल के इस दो दौरे को दोनों के रिश्तों में मील का पत्थर माना जा रहा है। हालांकि बिलावल के भारत दौरे को लेकर पाकिस्तान में बवाल मच चुका है, क्योंकि पाकिस्तान की जो विपक्षी पार्टियां हैं इन्होंने जो विदेश मंत्री है बिलावल भुट्टो, इनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। आप इस ट्वीट में देख सकते हैं, ये शरीन माजरी है, इन्होंने ट्वीट किया है। ये दरअसल पाकिस्तान का जो अपोजिशन है प्रेजेंट टाइम पे जो इमरान खान की पार्टी है पीटीआई जिसे हम बोलते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनकी तरफ से एक्टिव है। इन्होंने कहा है कि आप इस इमेज को देख सकते हैं कि किस तरीके से जो बेइज्जती है वो पाकिस्तान की हो रही है और इन्होंने डायरेक्टली जो विदेश मंत्री है बिलावल भुट्टो, इनको जिम्मेदार ठहराया है कि आज पाकिस्तान से कोई भी जियोपॉलिटिकली जो रिश्ते हैं वो नहीं बनाने की कोशिश कर रहा। क्योंकि वैसे भी दोस्तों इमरान खान तो बहुत बहुत बार भारत की जो फॉरेन पॉलिसी है इसको प्राइस दे चुके हैं। एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ें जो है वो ओपनली रैलियों में इमरान खान कर चुके हैं। तो इस तरीके से पाकिस्तान में पहले ही बवाल मच चुका है जैसे ही ये जो फोटो सोशल मीडिया के ऊपर आती है तब। और स्पेसिफिकली जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं इमरान खान की या अदर, वो इस फोटो को लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा रही है। थोड़ा सा एससीओ के बारे में आपको मैं अगर बताऊं तो एससीओ का फुल फॉर्म है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और इसमें बेसिकली जो पॉलिटिक्स है, इकोनॉमिक्स है, डेवलपमेंट है और जो मिलिट्री है, इनके ऊपर फोकस करने के लिए जो ऑर्गेनाइजेशन है ये बनाया गया है। इसको इनिशिएट किया गया था 1996 में और by the leaders of China, Russia, Kazakhstan, Tajikistan और किर्गिस्तान। इसको शुरुआत में शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता था, लेकिन प्रेजेंट टाइम पे इसमें आठ मेंबर हैं और आ, कुछ कंट्रीज़ बाद में इसमें एज ए ऑब्जर्वेटिव कंट्रीज़ के रूप में जुड़ी है, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान और उज्बेकिस्तान भी शामिल है। 2017 के अंदर पाकिस्तान जो है वो जुड़ा था। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें Russia, Mongolia, Kazakhstan, Uzbekistan, Iran, Kyrgyzstan, Tajikistan, Pakistan, India और चाइना शामिल है। साथ ही साथ दोस्तों फॉरेन अफेयर एक्सपर्ट्स ये बिलीव करते हैं कि पाकिस्तान जो है वो बहुत ही ज़्यादा उद्देश्य लेकर इंडिया पहुंचा है, ऐसा हमें पता चलता है। क्योंकि आ, पाकिस्तान को अब चीन से कोई ख़ास आर्थिक मदद तो है वो मिल नहीं रही है। अब इसमें डाइवर्सिटी को ढूंढने के लिए पाकिस्तान के पास में सिर्फ और सिर्फ यही मजबूरी थी कि वह एससीओ समिट में शामिल हो। तो इसको मजबूरी भी बताया जा रहा है कि जो बिलावल भुट्टो गोवा पहुंचे हैं वो एक मजबूरी की वजह से पहुंचे हैं। अब भारत के साथ बायलैटरल मामलों में, बहुपक्षीय जो मामले हैं इनमें अपनी वाजिब उपस्थिति दिखाकर अमेरिका जैसे देशों के साथ मदद की उम्मीद जो है पाकिस्तान कर रहा है, ऐसा कई फॉरेन एक्सपर्ट्स का कहना है। लेकिन वैसे भी जो पीस टॉक है वो bilawal bhutto zardari के इंडिया आने से पॉसिबल नहीं होने वाली। और वैसे भी दोस्तों यहाँ पर पाकिस्तान के ऑब्जेक्टिव कई तरह के हो सकते हैं, हमें इस तरह के आर्टिकल्स देखने को मिलते हैं। और सबसे बड़ी बात यह भी है दोस्तों कि इंडिया ने यहाँ पर पाकिस्तान को दरकिनार भी किया है इस एससीओ समिट में, क्योंकि शुरुआत में हमें ऐसा पता चल रहा था कि भारत के जो विदेश मंत्री हैं वो चाइनीज़ एफ जो विदेश मंत्री है, साथ ही साथ जो लावरोव है यानी रशियन विदेश मंत्री, इनके साथ साथ पाकिस्तान के साथ भी बायलैटरल जो मीटिंग है वो करने वाले हैं। लेकिन हाल ही में मैं ये भी पता चला कि जयशंकर जो है वो बायलैटरल टॉक जो है पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर से नहीं कर पाएंगे। मतलब बहुत कम पॉसिबिलिटीज़ है कि दोनों देशों के बीच में द्विपक्षीय समिट जो है वो हो, मीटिंग हो, ये सब चीज़ें हैं। और पाकिस्तान में वर्तमान स्थिति में उसके पास दुनिया के अन्य देशों से मदद लेने के अलावा और वैसे भी कोई विकल्प नहीं बचा है। ऐसे में बिलावल भुट्टो सीधे तौर पर नहीं बल्कि अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्टली रूप से भारत से कोई ना कोई उम्मीद लेकर ही पहुंचे हैं, ये हमें पता चला है। क्योंकि आप देख रहे देख पा रहे हैं आईएमएफ जो है पाकिस्तान और आईएमएफ के बीच में कई तरह की दरारें अब पड़ चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान एक आप एक ऑप्टिमिस्टिक कंट्री बन चुका है आईएमएफ के लिए, ताकि जो बेल आउट पैकेज है वो आईएमएफ पाकिस्तान को दे सके। लेकिन आईएमएफ कई तरह के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस उनको फॉलो करते हुए जो पॉलिसीज़ हैं इनको अमेंडमेंट करना चाहता है, लेकिन पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहे हैं उसकी वजह से पाकिस्तान उन शर्तों को मानने के लिए तैयार नहीं है। फिर भी आज पाकिस्तान आईएमएफ से ही लगा रखा है। खैर जो भी चल रहा है वो सब कुछ ये चल रहा है दोस्तों। I hope आपको ज़रूर कुछ जानने को मिला होगा। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं, अगर आपने अड्डा 247 एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आप आज ही डाउनलोड करें। काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्स अवेलेबल है। एक मई से यूपीएससी का कोर्स चालू हो चुका है जो कि लाइव क्लासेस के साथ शुरू हुआ है, फाउंडेशन बैच, जिसमें आप प्री प्लस मेंस की तैयारी कर सकते हैं। कोर्स की प्राइस सिर्फ नौ हज़ार रुपये है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। कोर्स के लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और कूपन कोड के अंदर सिंपली वाई फाइव सेवन टू लिख देना है। जैसे ही वाई फाइव सेवन टू लिखेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं चालीस हज़ार रुपये का कोर्स आपको सिर्फ नौ हज़ार रुपये के अंदर मिल सकता है, वो भी बारह महीने के लिए। तो आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं यूपीएससी की। साथ ही किसी भी कोर्स को एनरोल करने के लिए वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। ये था दोस्तों इस वीडियो में। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। धन्यवाद।